जनपद रोदर प्रयाग के दूरस्त इलाकों में भी विक्षित भारत संकल्प यात्रा की तहट प्रधानमंतरी नरेंद्र मोदी ने देश भर के अलग-अलग राज्यों के लाभारतियों से सीधा संबाद किया। उन्होंने बर्चुली माध्यम से वर्स 2047 तक भारत को विक्षित राष्ट बरानी में सभी से सहयोग दैने का आभान किया। देश निरंतर प्रगति की और अग्रशर है। उन्होंने कोट गाव में विक्षित भारत संकल्प यात्रा की कारिक्रम हितू ग्रामीनों को बदाई दी। इस मोके पर उन्होंने उपस्थित विभागिये अधिकारियों, कर्मेचारियों और ग्रामीनों को विक्षित भारत शंकल पर यात्रा की शपत दिलाई मुझे उस्वाला गेश की योजना मिली है पहले हम जंगल जाते थे लेक्री के लिए आज हमारे गाउं में जो परधान मंत्री जी का जो कारे करम रहा गया था विक्सिक शंकल भारत यात्रा उसके माजन चाज पादान मंत्री जी ने सीधे हम लोगों से बात की और इसमें काफी लोगों की भीड़ी खटती राज के इंट्रकालित कोड़ी में हमें दो जोगों पर ये कारिकर माय जुत वाता है जहां प्रधान मंत्री मौदय का साथ सभी लोगों ने सुना और मुझे बहुत खोशी है कि यहां लोगों में काफी उत्सा था कुछ नहीं टैक्लोजी इसको लेकर यहां पर अमने लोगों के सामने डेमर्स्ट्रेशन किय जहां तक हमारे जो संकल भारत यात्रा है वो मान्य प्रधान मंत्री जी का ड्रीम है कि हमारा देश दो हजार सेहतालीस तक अपना विक्सित देश हो देखे विक्सित भारत संकल प्यात्रा इस समय पूरे देश में चल रही है और उसी कड़ी में आज ग्राम पंचायत कोट म में यात्रा पहुंची है और मोदी जी की गारंटी के नाम से जो बाहन यहां पर आये हैं बहुत बड़ी तादात में छेतरीय जनता यहां पर आई और बहुत तनमेता से उन्होंने मोदी जी को सुना